हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि जो कांस्टेबल की जॉब प्रोफाइल होती है, जो सैलरी होती है, जो वर्क होता है, वो क्या होता है। क्योंकि जैसा कि अभी आपने कुछ दिन पहले भी देखा होगा, पेपर में खबर आई थी कि वर्ष के अंत तक हो पाएगी सिपाही भर्ती की परीक्षा। यानी कि ये एग्ज़ाम तो आपके इस ईयर के लास्ट में होगा, लेकिन यह वैकेंसी आपकी पहले ही आ जाएंगी। जैसे कि यहाँ पर दिखा रखा है कि ये छब्बीस हज़ार दो सौ दस पदों पर आरक्षी की भर्ती होगी। यानी कि ये भर्ती अभी तो मतलब लिखित में ही है कि छब्बीस हज़ार दो सौ दस होगी, ये ज़्यादा भी हो सकती है, शायद I think पैंतीस हज़ार तीस हज़ार समथिंग भी हो सकती है। तो जो बच्चे इसकी प्रिपरेशन करेंगे, इसकी तैयारी करेंगे, उनके लिए पहले ही जानना बहुत ज़रूरी है कि वो किस जॉब में जा रहे हैं, उनका काम क्या होगा, और एक मोटिवेशन के रूप में कि उनको क्या मिलेगा, सैलरी क्या मिलेगी, क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है, आप इस वीडियो का एंड तक देखना, आपके जितने भी डाउट हैं इस जॉब को लेकर के वो क्लियर हो जाएंगे। और पुलिस विभाग की हर जॉब बहुत अच्छी है, इसलिए ये सिर्फ लोगों ने मिथ बना रखा है, लेकिन जॉब सारी बहुत अच्छी होती हैं। हाँ, मेहनत ज़रूर करनी होती है, लेकिन जॉब बहुत अच्छी होती है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो वर्क होता है यूपी police constable का, वो वर्क क्या-क्या होता है। देखिए, जो वर्क होता है वो होता है कि किसी भी मुजरिम को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ले जाना, यानी कि कोर्ट में पेश करते टाइम जब ले जाया जाता है तो उसे कांस्टेबल ही लेकर जाते हैं। भेद उग्र होने पर शांति व्यवस्था बनाए रखना, यानी कि कहीं पर भी अगर कोई दंगा फसाद हो जाता है तो उसे शांत करवाना, वहाँ पर शांति व्यवस्था बनाए रखना, या लोगों को शांत मतलब लोगों को संभालना, उन उन्हों को उन शांत करना, ये काम जो होता है वो कांस्टेबल का होता है। नेक्स्ट जो काम होता है वो होता है चेकिंग करना, और यहाँ पर ये चीज़ ज़रूरी है, बिना डंडा चलाए, यानी कि चेकिंग करना। सो नॉर्मल जैसे किसी पर शक वगैरह होता है, कुछ होता है, तो कांस्टेबल उसे चेक कर सकते हैं, या कहीं पर चेकिंग लगाई जाती है तो वहाँ पर कांस्टेबल चेकिंग करते हैं, किसी भी गाड़ी की, व्यक्ति की चेकिंग, वो काम कांस्टेबल का होता है। चुनावी ड्यूटी करना, आपने देखा होगा चुनाव होते हैं तो उसमें तो सभी की ड्यूटी लगती है, तो कांस्टेबल की ड्यूटी वहाँ पर लगती है, वहाँ पर सब इंस्पेक्टर की भी लगती है, इंस्पेक्टर की भी लगती है, वो तो सभी की ड्यूटी लगती है, तो उसमें एक ड्यूटी ये भी है चुनावी ड्यूटी। अगली ड्यूटी है V V I P duty, यानी कि जो वी आई पी पर्सन होते हैं, पॉलिटिशियंस होते हैं, या कोई, कोई एक्टर हो गया, कोई भी वी आई पी पर्सन होता है, उनकी सिक्योरिटी में जो ड्यूटी लगाई जाती है वहाँ पर ड्यूटी लगती है कांस्टेबल की। नेक्स्ट है बैंक ड्यूटी। आपने देखा होगा बैंक के बाहर पुलिस हमेशा तैनात रहती है, क्योंकि वहाँ पर घटना हो सकती है, चोरी हो सकती है, इसलिए पुलिस को वहाँ पर तैनात रहना पड़ता है। फिर होती है मेला ड्यूटी, मेले में भी पुलिस को तैनात रहना पड़ता है। उसके बाद होती है लड़ाई झगड़ा होने पर मेडिकल करवाना। आप देखते हैं जैसे कि कहीं लड़ाई झगड़ा हो जाता है, किसी को चोटें लग जाती हैं, तो उसका मेडिकल भी करवाने के लिए भी कांस्टेबल ही लेकर के जाते हैं चिकित्सालय, जो आपका चिकित्सालय होता है, जिला चिकित्सालय हो या कोई भी चिकित्सालय हो सरकारी, वहाँ पर कांस्टेबल ही लेकर के जाते हैं और वहाँ पर मेडिकल करवाते हैं और रिपोर्ट लेकर के जा, जाके थाने में जमा करते हैं। तो ये काम कांस्टेबल, इसके अलावा और भी कई सारे काम होते हैं, जैसे कि मतलब कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उससे भी क्या कहते हैं पहले कांस्टेबल को ही भेजा जाता है कि पहले जाकर देख कर आइए प्रॉब्लम क्या है, उसके बाद वो आकर रिपोर्ट करते हैं, फिर बाद में जाके सब INSPECTOR INSPECTOR जाते हैं और वो वहाँ की जांच करते हैं। और ये जो जॉब है ये पूरे, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि ये जॉब कितने टाइम की है, क्या आठ घंटे की है, बारह घंटे की है? जी नहीं, ये जॉब जो है पूरे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यानी कि हफ्ते के सातों दिन चौबीस घंटे की जॉब है, क्योंकि ये जॉब लोगों की सुरक्षा, लोगों की शांति से जुड़ी हुई है। तो इसके लिए आपको ये कोई टाइम नहीं होता इसका, जब आपको लगेगा कि कोई दिक्कत है, मुसीबत है, तो आपको जाना पड़ेगा, आपके पास जब फ़ोन आएगा आपको जाना पड़ेगा। इसलिए जॉब बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूरी जिम्मेदारी से निभानी है और आपको आप निभाएंगे भी, इसलिए इस जॉब में कोई टाइमिंग नहीं है, आपको जब बुलाया जाएगा आपको जाना पड़ेगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जो यूपी police constable के प्रमोशन होते हैं वो प्रमोशन कैसे होते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा ये भी एक डाउट रहता है कि जॉब बाद में लेंगे, पहले प्रमोशन का बता दो। तो भाई प्रमोशन का ही बता देते हैं कि प्रमोशन कैसे कैसे होता है। सबसे पहले तो आप कांस्टेबल के पद पर तैनात होंगे, उसके बाद आपका दस साल में आप प्रमोट हो जाएंगे हेड कांस्टेबल पर। हेड कांस्टेबल यानी आपने देखा होगा, इसमें तो ये रेड है, लेकिन यूपी पुलिस में जो हेड कांस्टेबल होते हैं उनके आपने देखा होगा जो साइड में बाजू होती है, बाजू पर तीन पट्टी होती हैं, तो वो तीन पट्टी होती है हेड कांस्टेबल के, तो वो आपको प्रमोट होने में दस साल लगेंगे मिनिमम, ये मिनिमम टाइम है। मतलब अगर आपका कैरेक्टर रोल वगैरह अच्छा रहता है सब कुछ, तो आप दस साल में प्रमोट होकर हेड कांस्टेबल बन जाएंगे। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट प्रमोशन होता है वो होता है सब INSPECTOR की पोस्ट पर, जिसमें आपको सोलह साल लग जाएंगे। सोलह साल में आप हेड कांस्टेबल से सब INSPECTOR बन जाएंगे। और उसके बाद सब INSPECTOR के बाद आपको टाइम लगता है ट्वेंटी सिक्स ईयर्स का, यानी ट्वेंटी सिक्स ईयर्स जॉब करने के बाद सब INSPECTOR की पोस्ट पर, उसके बाद आप प्रमोट होंगे INSPECTOR की पोस्ट पर। इसके बाद आगे आपके प्रमोशन होते हैं सीओ वगैरह के, तो वहाँ तक तो मुश्किल होता है पहुँचना, किसी किसी केस में आप पहुँच भी सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर आपके सब INSPECTOR और INSPECTOR से ही रिटायर हो जाते हैं। तो ये आपका प्रमोशन प्रोसेस है कांस्टेबल का। तो ये भी एक मोटिवेशन का होता है कि हाँ, हम यहाँ से कांस्टेबल से शुरू करके INSPECTOR तक पहुँच सकते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि हाँ, इस आप इस जॉब के थ्रू भी बहुत ऊपर तक जा सकते हैं, इसलिए जी ला, जान लगा कर तैयारी कीजिए। अब, अब जो आती है सबसे इम्पोर्टेंट बात, वो है सैलरी। जी भाई, एक व्यक्ति जो काम करता है वो सैलरी के लिए करता है, क्योंकि सीधी सी बात है सभी को अपनी ज़िंदगी अच्छी चलानी है, खाना पीना सभी की रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए सैलरी चाहिए और इससे बड़ा मोटिवेशन तो कुछ होता ही नहीं है। तो सैलरी पर बात कर लेते हैं। तो जो कांस्टेबल का जो बेसिक पे होता है, यानी कि जो उसकी सैलरी का बेसिक पे होता है वो होता है इक्कीस हज़ार सात सौ। ये बेसिक पे है, मतलब कि ये आपकी सैलरी बनेगी, इसमें भी आपके अलाउंस वगैरह लगेंगे, वो सब कुछ जोड़ के जो आपका सैलरी बनेगी वो मैं भी आपको बताता हूँ। फिर आता है आपका ग्रेड पे।
जो कांस्टेबल ग्रेड पे होता है वो होता है दो हज़ार ग्रेड पे, दो हज़ार ग्रेड पे की जॉब होती है। उसके बाद इसमें अलाउंस लगते हैं, अलाउंस अलग अलग लगते हैं, किसी के कहीं एच आर ए ज़्यादा मिलता है, कहीं एच आर ए कम होता है, तो उस हिसाब से जो आपके अलाउंस होते हैं वो चार हज़ार से आठ हज़ार के बीच में हो सकते हैं। ये वरी करता है कहीं कहीं पर, कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन चार हज़ार से आठ हज़ार के बीच में होता है। उसके बाद जो आपकी ग्रॉस सैलरी बनती है पर मंथ, वो बनती है अट्ठाईस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये। ये आपकी ग्रॉस सैलरी बनती है अट्ठाईस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये। ये ग्रॉस सैलरी है, ग्रॉस का मतलब ये आपकी टोटल सैलरी बनेगी, ये नहीं कि आपको मिलेगी, बनेगी। उसके बाद आपके डिडक्शन होंगे, यानी कि आपका जो भी कटेगा एन पी एस वगैरह, ये जो जो नई पेंशन स्कीम थी उसका जो कटता है, और आपके जो जो मतलब डिडक्शन होते हैं आपकी सैलरी में, वो कटने, वो आपके तकरीबन सौ से लेकर दो हज़ार तक, तीन हज़ार तक हो सकते हैं। कटने के बाद जो आपकी इन हैंड सैलरी बनेगी, यानी कि ये सैलरी जो आपको मिलेगी आपके अकाउंट में आएगी, वो तकरीबन जो आपकी पहले महीने से होगी वो होगी पच्चीस हज़ार चार सौ एक रुपये। ये आपकी सैलरी वह सैलरी है जो आपके अकाउंट में आएगी। तो यही सब पूरा था इस वीडियो में कि आपका work profile आपका क्लियर कर दिया मैंने, आपका सैलरी क्या होगी, आपका प्रमोशन कैसे होगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम कांस्टेबल के जॉब, कांस्टेबल के एग्जाम पैटर्न के बारे में डिस्कस करेंगे कि कांस्टेबल का एग्जाम पैटर्न क्या है, आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए, क्या करें कि सिलेक्शन एक बार में हो जाए। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसको भी आप ज़रूर देखना, मैं जल्दी वो वीडियो, वीडियो भी अपलोड कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।